जब यहाँ पर सेलर सारे ट्रैप हो गए हैं, यहाँ के सेलर भाग गए। हेलो भाई लोग, राम राम, जय श्री राम। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि मार्केट कैसे रिटेलर को ट्रैप करता है। जो रिटेलर होते हैं, छोटे-छोटे ट्रेडर होते हैं दोस्तों, ये लोग कैसे यहाँ पे बुद्धू बन जाते हैं। तो अगर आप लोग भी उसमें में से हो जो कि आप लोग ट्रैप हो जाते हो, मार्केट आपको ट्रैप कर देता है, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा दोस्तों। इस वीडियो में आपको बहुत नॉलेज मिलेगी जो कि दोस्तों आप सीख जाएंगे कि कैसे मार्केट आपको ट्रैप करता है। तो हम एसल हंटिंग की मदद से हम समझने वाले हैं कैसे आपको दोस्तों मार्केट यहाँ पे ट्रैप करता है। हमने यहाँ पे 20 एम ए का इंडिकेटर भी यहाँ पे यूज किया हुआ है। 20 एम ए इंडिकेटर के बारे में दोस्तों मैं आपको और किसी वीडियो में अच्छे से समझा दूंगा, लेकिन दोस्तों इस वीडियो का मकसद है कि आपको ये समझाना कि कैसे मार्केट आपको ट्रैप करता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे जब मार्केट ओपन हुई, ठीक है, मार्केट का ये ओपनिंग है। प्रीवियस डे का दोस्तों जो चार्ट यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये वाला चार्ट प्रीवियस डे का दोस्तों चार्ट जो है क्लोज होने से पहले दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर भी दोस्तों एसल पड़ा हुआ है सेलर का, और यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर बहुत सारे एसल पड़े हुए हैं किसके, सेलर के। मार्केट का सिंपल सा फंदा क्या रहता है कि भाई जिस तरफ एसल पड़े हैं मैं उसी तरफ जाऊंगी। कैसे, आपको बिल्कुल सिंपल भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा। सबसे आसान देखो, जैसे दोस्तों मैंने आपसे कहा कि यहाँ पर जब मार्केट नीचे गिरी, ठीक है, तो यहाँ पर सेलर के एसल हैं और यहाँ पर भी हैं, यहाँ पर भी। तो दोस्तों मैंने कहा कि मार्केट उसी तरफ जाएगी जिस तरफ सेलर के एसल हैं, चाहे बायर के। उसके बाद दोस्तों देखिए कि मार्केट यहाँ से ओपन होते ही ऊपर गई है। मार्केट एक एक करके सारे के सारे यहाँ पे जो एसल पड़े हैं सारे के सारे एसल को खाती हुई यहाँ पे गई है। मार्केट यहाँ तक गई है क्योंकि भाई यहाँ पर भी सेलर के एसल पड़े हुए हैं। अब यहाँ के सेलर के एसल को तो मार्केट ने ट्रैप कर दिया, यहाँ का सेलर हो गया ट्रैप। जो यहाँ पे सेलर के एसल थे सारे के सारे यहाँ पे एसल हो गए खत्म। मार्केट ने यहाँ पे ऊपर जाके सारे के सारे एसल को खत्म कर दिया। अगर मार्केट अगले दिन ओपन होती है तो कहाँ पे ओपन हो सकती है। अब यहाँ के सारे के सारे एसल खत्म हो गए हैं, मार्केट ने यहाँ के सेलर को ट्रैप कर दिया है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे एसल कहाँ पे बचे हैं, यहाँ पे बायर के एसल बचे हैं, यहाँ पर, यहाँ पर एसल हैं, यहाँ पर एसल हैं, यहाँ पर एसल हैं। अब दोस्तों मार्केट क्या करेगी इसके आगे, अब मार्केट इन बायर के एसल को खाने के लिए यहाँ पे थोड़ा देर यहाँ पे कंसोलिडेट करेगी, उसके बाद मार्केट नीचे गिरेगी और एक एक करके दोस्तों यहाँ के सारे के सारे एसल को खा जाएगी मार्केट। अगर दोस्तों मार्केट में ऐसी कोई न्यूज नहीं आती जो कि मार्केट को भड़का दे, मार्केट 100% नहीं तो दोस्तों 99% चांस है कि मार्केट दोस्तों इन सब के बायर के एसल को खाने के लिए नीचे आएगी जरूर। मैं आपको कुछ स्ट्रेटजी भी दे देता हूँ, जब दोस्तों आप ट्रेड करोगे तो आप दोस्तों इसका उपयोग कर सकते हो। जो यहाँ पे दोस्तों प्रीवियस डे का चार्ट है उसकी जो यहाँ पे लास्ट कैंडल है, ठीक है, आपको दोस्तों इस वाली लास्ट कैंडल के हाई लो को मार्क कर लेना है, ठीक है। अगर दोस्तों मार्केट इस वाले कैंडल के नीचे ओपन होती है गैप डाउन, तो यहाँ पर दोस्तों आपको बाय का प्लान करना है, मतलब कि दोस्तों आपको कॉल को बाय करने का प्लान करना है। लेकिन अगर दोस्तों मार्केट इसके ऊपर ओपन होती है तो आपको यहाँ पे सेल करने का प्लान करना है, यानी कि पुट को बाय करना है। लेकिन एक बात ध्यान ये रखना कि जब यहाँ पे नीचे ओपन होगी, जैसे मैंने आपसे कहा कि अगर मार्केट नीचे ओपन होती है इस कैंडल के लो के, तो आपको यहाँ पे बाय करना है कॉल को। लेकिन दोस्तों यहाँ पे कॉल को बाय करने से पहले आपको देखना है कि यहाँ पे क्या ग्रीन कैंडल बन रही है। अगर यहाँ पे ग्रीन कैंडल बन रही है तभी आपको बाय करना है, वरना आपको बाय नहीं करना है, ठीक है। अगर आपको ऐसा सेटअप दिखता है तो अगर यहाँ पे फर्स्ट टाइम जैसे मार्केट ओपन होती है और आपको यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनती हुई दिखती है तो आपको बाय करना है। और यहाँ पे दोस्तों इस कैंडल के हाई पे अगर मार्केट ओपन होती है तो जैसे मैंने आपसे कहा कि दोस्तों आपको यहाँ पे सेल करना है, यानी कि आपको पुट को बाय करना है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों पुट को बाय करने से पहले आपको देखना है कि क्या यहाँ पे रेड कैंडल बन रही है। अगर यहाँ पे दोस्तों रेड कैंडल बन रही है तभी आपको यहाँ पे पुट को बाय करना है, वरना आपको छेड़ना नहीं है। और यहाँ पर एक बात ध्यान रखने वाली दोस्तों ये भी है कि अगर मार्केट दोस्तों इसके बीच में ओपन होती है तो आपको क्या करना है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप बिगनर हैं तो आपको ट्रेड का कोई प्लान नहीं करना है, लेकिन अगर आप कुछ सीख गए हैं तब दोस्तों आपको वेट करना है। जब मार्केट इस कैंडल के हाई लो को ब्रेक करेगी, चाहे लो को चाहे हाई को, तो आपको दोस्तों देखना है कि कौन सा ट्रेंड चल रहा है। अगर मार्केट ब्रेक करती है ऊपर की तरफ तो आपको यहाँ पे बाय कर लेना है। उसके बाद अगर मार्केट नीचे की तरफ ब्रेकआउट करती है तो आपको यहाँ पे सेल कर देना है। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए है, तो जितना भी मैं आपको बताता हूँ आप लोग इसको जाके प्रैक्टिस किया करो। अगर आप दोस्तों प्रैक्टिस करोगे, खुद आप रिसर्च करोगे तो दोस्तों आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि दोस्तों आप किसी के टिप्स पे किसी के भरोसे आपको ट्रेड नहीं करना है, ठीक है। वीडियो देखो, सीखो कि कैसे क्या होता है मार्केट में, लेकिन आपने खुद की रिसर्च करके बैक टेस्टिंग करके उसके बाद ही आपको ट्रेड करना है। दोस्तों यहाँ पे ट्रैप होने का दोस्तों यही मतलब है कि जैसे कि मैं आपको एक बार और भी दिखा देता हूँ लोग कैसे ट्रैप होते हैं। जैसे कि दोस्तों आपको दिखता है कि मार्केट में जैसे मार्केट ओपन हुई यहाँ पे गैप डाउन, यहाँ पर दोस्तों जब ये दोनों कैंडल बनी होंगी तो यहाँ पर बहुत सारे पुट को बाय किए होंगे, बहुत सारे यहाँ पे सेलर आए होंगे। लेकिन भाई देखो यहाँ पे जो लोग बाय किए होंगे बिना सोचे समझे, उसके बाद दोस्तों देखिए कि यहाँ पे मार्केट के पास कोई भी एसल नहीं था। अब जो यहाँ पे दोस्तों एसल बचे भी हुए हैं बहुत ऊपर हैं, यहाँ पे दोस्तों एसल बहुत ऊपर हैं, तो मार्केट दोस्तों यहाँ से सीधा ऊपर तो जाएगी नहीं, डायरेक्ट दोस्तों इससे ऊपर जाने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ेगा, तो मार्केट उतनी ऊपर जाएगी नहीं। मार्केट के पास नीचे भी कोई एसल नहीं है, देखो यहाँ पे ये। तो दोस्तों मार्केट यहाँ पे क्या करेगी, मार्केट लोगों को यहाँ पे ट्रैप करेगी। अब दोस्तों यहाँ पे जो लोग बाय किए होंगे पुट को, यहाँ पर उन्हें दिखता है कि मार्केट अब डाउन ट्रेंड में जा रही है, ठीक है। अब यहाँ पर मार्केट क्या करेगी कि मार्केट के पास कोई एसल नहीं है, यहाँ पे बहुत सारे लोगों को बुला चुकी है और यहाँ पे कुछ एसल इकट्ठा हो गए हैं। उसके बाद देखिए भाई लोग इन सारे एसल को खाने के लिए मार्केट एक एक करके यहाँ पे सारे एसल को खाने के लिए मार्केट यहाँ से ऊपर चली गई है।
और दोस्तों यहाँ पे इनकी एसल को खा के मार्केट ने यहाँ पे एक कैंडल ज़बरदस्ती यहाँ पे ऊपर लेके गई है ताकि यहाँ पे लोग बाय करें। यहाँ पर दोस्तों मार्केट ने पहले यहाँ पे सेलर के एसल को ट्रैप किया, यानी कि यहाँ पे सेलर को ट्रैप किया। जब यहाँ पर सेलर सारे ट्रैप हो गए, यहाँ के सेलर भाग गए। अब यहाँ पर दोस्तों मार्केट के पास क्या बचा है, मार्केट के पास दोस्तों यहाँ पे बायर बचा है। अब उसके बाद दोस्तों मार्केट क्या करेगी कि मार्केट अब यहाँ पे बायर को ट्रैप करेगी, जो यहाँ पे बायर बैठे हुए हैं। यहाँ पर दोस्तों मार्केट सेलर को ट्रैप करने के बाद जब यहाँ पे दोस्तों बायर लोग एंट्री ले लिए, अपना स्टॉप लॉस यहाँ पे रख लिए, उसके बाद देखिए दोस्तों मार्केट ने यहाँ पे फिर से मार्केट आई है नीचे। और यहाँ पर दोस्तों मार्केट लगातार नीचे नहीं आई है एक ही बार में। मार्केट ने दोस्तों यहाँ पे लोगों को बुलाया, ट्रैप किया, बुलाया, ट्रैप किया, ऊपर नीचे करते करते मार्केट दोस्तों सीधा ला के यहाँ पर जो बायर बैठा हुआ था दोस्तों इसी को ट्रैप करने का दोस्तों मार्केट का मकसद था। और दोस्तों मार्केट ला के इस वाले बायर को ट्रैप किया, यहाँ के सारे के सारे बायर के एसल हो गए खत्म। उसके बाद अगले दिन जब मार्केट ओपन हुई तो यहाँ पे मार्केट दोस्तों गैप डाउन ओपन हुई। यहाँ पर मार्केट डायरेक्ट एसल खाने के लिए ऊपर नहीं जाएगी क्योंकि दोस्तों मार्केट काफ़ी नीचे ओपन हो चुकी है। जो दोस्तों यहाँ के सेलर हैं जिनका दोस्तों स्टॉप लॉस पड़ा हुआ है, इन्हें दोस्तों अच्छा खासा प्रॉफिट हो गया है। आप दोस्तों यहाँ पे ये लोग क्या करेंगे कि ये लोग दोस्तों यहाँ से निकल जाएंगे क्योंकि यहाँ पे इनका अच्छा खासा यहाँ तक प्रॉफिट हो गया है। तो दोस्तों हमारे हिसाब से यहाँ पे ऊपर के भी एसल ख़त्म हो गए हैं, अब यहाँ पे ऊपर भी कोई नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे जो बायर्स दोस्तों वो पहले ही ट्रैप हो चुके हैं। अब दोस्तों मार्केट ने यहाँ क्या किया कि मार्केट ने यहाँ पे फिर से लोगों को ट्रैप करना शुरू किया। ट्रैप दोस्तों यहाँ पे ऐसे होता है कि पहले यहाँ पे आपको दिखाएगा कि मार्केट में बड़ी-बड़ी आपको कैंडल बनती हुई दिखेगी और यहाँ पे जब दोस्तों आप बाय करोगे उसके बाद देखोगे कि दोस्तों अगर मार्केट के पास एसल नहीं है तो मार्केट लोगों को यहाँ पे ट्रैप करेगी। जैसे कि दोस्तों उन्हें दिखता है कि मार्केट में यहाँ पे सपोर्ट है, ठीक है, यहाँ पे अब मार्केट दोस्तों यहाँ पे आ गई है और यहाँ पे आपको पहली कैंडल दिखती है कि मार्केट का यहाँ पे ब्रेकआउट है। अगर दोस्तों यहाँ पे आपको दिखता है कि यहाँ पे एक कैंडल यहाँ पे आपको बनती हुई दिखती है जो कि यहाँ पे रेड है, तो यहाँ पे बहुत लोग बाय कर लेंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आप लोग ये नहीं सोचोगे कि भाई एसल तो यहाँ पे ऊपर पड़े हुए हैं, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। देखो अगर दोस्तों यहाँ से मार्केट बिना एसल के नीचे जाती है तो इसका मतलब कि दोस्तों यहाँ पे ट्रैप है। और दोस्तों यहाँ पे इसका मतलब एक और भी हो सकता है जो कि दोस्तों अगर मार्केट में कोई ऐसी हलचल न्यूज आ गई तो दोस्तों मार्केट नीचे गिर सकती है। लेकिन अगर ऐसा कुछ नहीं है और यहाँ पे आपको सपोर्ट पे दिखता है कि यहाँ पे आपको एक ब्रेकआउट कैंडल दिख रही है, तब इसका मतलब कि दोस्तों यहाँ पे ट्रैप है। हो सकता है कि ब्रेकआउट होते ही यहाँ पे बहुत लोग एंट्री लेंगे। जैसे दोस्तों आप एंट्री लोगे उसके बाद मार्केट यहाँ से ऊपर चली जाएगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे सेलर के ऊपर एसल पड़े हुए हैं। अब यहाँ पे मार्केट इन सारे एसल को खाने के लिए ऊपर जाएगी और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि वैसा यहाँ पे सेम हुआ है, ठीक है।
अब दोस्तों आशा करता हूं कि आज की इस वीडियो में आपको कुछ ना कुछ तो समझ में आया होगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ पे दिमाग लगाए होंगे, आप पूरे फोकस के साथ समझे होंगे, तब दोस्तों कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि हाँ यहाँ पे मार्केट उसी तरफ जाएगी जहाँ पर एसएल पड़े हुए हैं, जहाँ पर एसएल पड़े हुए हैं मार्केट दोस्तों उसी तरफ जाती है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मंडे को दोस्तों जब मार्केट ओपन होगी तो यहाँ पे 80% चांस है दोस्तों कि मार्केट गैप डाउन ओपन हो सकती है। अगर दोस्तों यहाँ पे मार्केट गैप ओपन होती भी है तो यहाँ से मार्केट बायर के एसएल को खाने के लिए आ सकती है, क्योंकि दोस्तों ऊपर मार्केट के पास कोई भी एसएल नहीं है। अगर मार्केट में दोस्तों ऐसा कोई हलचल नहीं होता, मार्केट नॉर्मल है, तो 80% चांस है दोस्तों कि मार्केट इन वाले बायर के एसएल को खाने के लिए नीचे आएगी। लेकिन दोस्तों अगर मार्केट बहुत ज़्यादा गैप अप ओपन होती है यहाँ कहीं पे, तो हो सकता है कि दोस्तों मार्केट यहाँ से अपना एक नया एसएल क्रिएट करते करते अपना एक नया एसएल क्रिएट करे, उसके बाद मार्केट अपनी एक नई डायरेक्शन पकड़े, ठीक है। अब दोस्तों आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आप अभी तक नए हैं तो।